दोस्तों जय हिंद, नमस्कार। इस वीडियो में हम बात करेंगे ssc gd constable का वैकेंसी आ चुका है और उसका ऑनलाइन फॉर्म भी फिलअप जो है हो रहा है और ये चीज़ आप अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन फॉर्म फिलअप आप भर सकते हैं खुद से, ठीक है। इसमें हम बात करें तो आपको मिनिमम एजुकेशन टेंथ पास होना ज़रूरी है और साथ ही 18 वर्ष आपकी उम्र है तो फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। लेकिन फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको आईडी पासवर्ड जनरेट करना पड़ता है। वो आईडी पासवर्ड कैसे जनरेट करेंगे तो इस वीडियो में आपको इसी के ऊपर आपको लाइव बताने वाले हैं। अगर आपके पास आईडी पासवर्ड है यानी कि लॉगिन कर चुके हैं, registration आईडी है, तो इसकी फॉर्म फिलअप कैसे फिलअप करना है उसका वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे चेकआउट कर लीजिए, देख लीजिए और आप वहां से फॉर्म को बड़ी आसानी से फिलअप कर पाएंगे। काफ़ी स्टेप बाय स्टेप वहां पे बताया गया है कि फॉर्म फिलअप करने में क्या-क्या परेशानी, क्या-क्या दिक्कतें होती है, सारी डाउट क्लियर भी हो जाएगा और आप खुद से फॉर्म भी भर पाएंगे। अब चलिए इस वीडियो में जानते हैं कि एक नई आईडी अगर क्रिएट करना है एसएससी के साइट पे, यानी कि लॉगिन आईडी अगर बनाना है तो आप कैसे बना पाएंगे। तो एसएससी के ऑफिशियल साइट पे आ जाना है, S S C dot N I C dot in पे। तो कुछ इस प्रकार का आपको होम पेज आपको दिखेगा। यहाँ पे राइट साइड में आएंगे तो एक ऑप्शन आएगा रजिस्टर नाउ, इस पे आपको देन आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ पे दिख जाएगा। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि आप क्या यहाँ पे एक से लेके लास्ट तो यहाँ पे दिया गया है टेन बी तक दिया गया है, ठीक है। आपको सही से गौर करके यहाँ पे सभी चीज़ें फिल करना है। आपके पास यदि आधार नंबर है तो यस करेंगे और यहाँ पे दो बार आपसे आधार नंबर पूछा जाएगा, तो आपको जो भी ऑप्शन आप फिल करेंगे दो दो बार पूछा जाएगा। आपका नाम दो बार पूछा जाएगा, father's name, mother's name, mobile number, इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी रोल नंबर, इसके अलावा आपकी ईमेल आईडी, सभी चीज़ आपको दो बार फिल करना है, ठीक है। तो चलिए इसे जल्दी से हम फिल कर लेते हैं, देन आपको फिर हम आगे बताते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस प्रकार से आपको भी फिल कर लेना है, ठीक है। जैसे जैसे मैंने यहाँ पे फिल किया है डबल डबल अब आपको यहाँ पे एक एक ऑप्शन में फिल करना है। यहाँ पे नाम अगर चेंज कराना चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आप नो पे ही टिक रहने देंगे, ठीक है। मदर्स और फादर्स का नाम आपको यहाँ पे फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और आपकी जो भी यहाँ पे बोर्ड है, जो आप टेंथ पास किए हैं, जो भी आपका बोर्ड है उस बोर्ड को आपको यहाँ पे फिल कर देना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे बिहार स्कूलिंग एग्जामिनेशन बोर्ड से यहाँ पे किए हैं। तो हम नीचे चल लेते हैं और देखते हैं, जैसा कि बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड इसमें है तो इसे हम फिल कर लेते हैं। इसे भी दो बार आपको फिल करना है, ठीक है। तो एक बार फिर से आपको नीचे जाना है और देखेंगे तो आपको यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा।
बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड आपको यहाँ पे एक एक करके नीचे जाना है और आपको दो बार जैसे कि मैंने बताया, अब यहाँ पे रोल नंबर बताया जा रहा है, ठीक है। आपकी रोल नंबर कितना था वो चीज़ आपको यहाँ पे फिल करना है और इसे आपको फिर से जो है एक बार फिल कर लेना है। जो भी आपका रोल नंबर है उसे फिल करने के बाद आप आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे पासिंग ईयर पूछा जा रहा है। जिस भी ईयर में आप पास किए हैं, मैट्रिक एग्ज़ाम दिए हैं, उस ईयर को यहाँ पे चूज कर देना है और फिर से एक बार आपको चूज कर लेना है। आप फीमेल है तो फीमेल डालेंगे, मेल है तो मेल डालेंगे, आपके अकॉर्डिंग यहाँ पे होना चाहिए। लेवल आपका जो है आपका क्या रखना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे मैट्रिक ही रखना चाहते हैं। ये सभी चीज़ यहाँ पे हो गया। अब नीचे स्टेट पूछ रहा है तो हम बिहार चूज कर लेते हैं और सिंपली ये सभी चीज़ें हो जाने के बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, ये देख सकते हैं। तो सिंपली यहाँ पे आपको सेव कर देना है। जैसे सेव करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा और आपके ईमेल या फिर मोबाइल पे जो है मैसेज आएगा तो कंफर्म कर देना है। और सिंपल यह चौदह दिन वैलिड रहेगा registration बनाने के लिए, देन आपको आउट हो जाएगा। तो इसे आपको चौदह दिन के अंदर कर लेना है। इसे क्लोज कर लेते हैं। जैसे क्लोज करेंगे तब कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पे इसे ओके कर देंगे। आपका registration नंबर मिल चुका है। आप सीधे मेल आईडी पे चलिए, उस मेल को वेट कीजिए, थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लग सकता है। उस मेल आईडी पे जो भी आएगा उसे आपको यहाँ पे फिल करना है। थोड़ा देर वेट कर लेते हैं। तो फाइनली फ्रेंड यहाँ पे मेल आ चुका है जो कि एसएससी की तरफ से दिया गया है। अब यह registration नंबर मुझे मिल चुका है जो कि एसएससी की तरफ से जारी हो चुका है और यह पासवर्ड भी मिल चुका है। इस पासवर्ड को registration जो ऑप्शन है उसमें आपको फिल कर देना है। तो चलिए उसे जल्दी से हम फिल कर लेते हैं। यह जो कोड मिला है आपको यहाँ पे देखेंगे तो आपको यहाँ पे registration नंबर, यहाँ पे कोड और ये कैप्चा आपको इसमें फिल करके लॉगिन करना है। ओके, अब यहाँ पे चलिए लॉगिन कर लेते हैं। जैसे लॉगिन करेंगे तो आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन आता है कि आपका जो यहाँ पे ओल्ड पासवर्ड है वो आपको यहाँ पे फिल करना है और देन आपको यहाँ पे न्यू पासवर्ड बनाना है। ठीक है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। न्यू पासवर्ड कैसे बनाना है तो वो चीज़ आप यहाँ पे सीख लीजिए, अभी काफ़ी काम की चीज़ है। आपको एच बड़ा रखना है अपने नाम का और आपकी फर्स्ट नाम रखना है। उसके बाद आपको at the rate one two three four five इसमें नंबरिंग स्मॉल और कैपिटल कैपिटल जो है सभी आ चुका है। जैसे कि मेरा नाम हीना कुमारी, तो देखिए ही ना at the rate one two three four five इस प्रकार से पासवर्ड बनाएंगे तो स्ट्रॉन्ग हो गया। अब ये सबमिट पे टच कर देते हैं। जैसे सबमिट पे टच करेंगे यहाँ पे सेव कर देंगे, यहाँ पे क्लोज कर देंगे। आपका पासवर्ड यहाँ पे ऑलरेडी सक्सेस हो चुका है। यहाँ पे registration डालेंगे फॉर्म फिलअप करने के लिए।
ठीक है। और यहाँ पे जो है पासवर्ड डालेंगे, जो मैंने अभी पासवर्ड बनाया उस पासवर्ड को यहाँ पे फिल कर देते हैं और देन आगे जो ये कैप्चा है इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर देते हैं। जिस भी लेटर में कैप्चा दिया गया उसी लेटर में आपको कैप्चा को यहाँ पे फिल करना है। बड़ा छोटा करेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगा, अगर बड़ा है तो बड़ा डालेंगे, छोटा है तो छोटा डालेंगे और देन लॉगिन पे क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपकी जो आईडी पासवर्ड है जनरेट हो चुका है और इस प्रकार से आप लॉगिन हो जाएंगे और देन आगे की जो प्रोसेस फॉर्म फिलअप करने की वो आप कर सकते हैं। लेकिन यह था कि आप आईडी कैसे जनरेट कर पाएंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा और आगे की जो वीडियो आप देखना चाहते हैं फॉर्म फिलअप करने के लिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे आप चेकआउट कर फॉर्म फिलअप आप जरूर कर लीजिए। ओके, जय हिंद।